नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार का number one YouTube channel LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। हम बात कर रहे हैं राम मंदिर के मामले पर। तो Supreme Court में अयोध्या मामले पर सुनवाई आज 4 जनवरी शुक्रवार को एक बार फिर से टल गई है। लेकिन इस बारे में अब बीजेपी के नेता क्या कह रहे हैं, बिहार सरकार में मंत्री हैं Vijay Kumar Sinha, उन्होंने क्या कुछ कहा है, हमारे संवाददाता सुजीत सागर ने उनसे बातचीत की है। पहले आप उनका बयान सुनिए।
मैं भी कह रहा हूं, प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन संवैधानिक संस्थान का सम्मान करता है। मैं उस तरह के विपक्षी के तरह नहीं है कि ईवीएम में मेरा वोट नहीं निकला तो ईवीएम गड़बड़ है और वोट निकल गया तो चुप हो गए। फैसला मेरे पक्ष में आया तो सही और नहीं आया तो संस्था पर, चुनाव आयोग पर भी उंगली उठ जाती है,
देश
माननीय न्यायालय पर भी उंगली उठा देते हैं। ऐसे दोगले चरित्र के जो लोग स्टेटमेंट देते हैं उनसे पूछिए जाकर के कि संवैधानिक संस्था पर उंगली न उठावे और उसको स्वीकार करें। लेकिन आज माननीय राम मंदिर के नाम पर जजमेंट आनी चाहिए, खुल करके कहनी चाहिए कि ये समस्या समाधान होनी चाहिए। व्यवधान उत्पन्न कर करके भ्रम की स्थिति पैदा करके और समाज के अंदर एक माहौल को खराब करना ये कतई उचित नहीं है, राष्ट्र हित में उचित नहीं है।
मंदिर पर सुनवाई फिर से टल गई है, क्या कहेंगे?
अब देखिए, माननीय न्यायालय के मामला पर कहना उचित नहीं है, लेकिन लोगों की भावनाओं का कद्र और न्याय में देरी होना कहीं ना कहीं असंतोष पैदा करता है। एक अपराधी के लिए, एक आतंकवादी के लिए आधी रात में न्यायालय खोला जाता है, लेकिन करोड़ों लोगों की भावनाओं पर सुनवाई को बार-बार टालना कहीं न कहीं चारों ओर, चाहे न्यायपालिका हो, विधायिका हो, कार्यपालिका हो, सबके प्रति गिरावट का संदेश जाता है। इसको रोकने की जिम्मेवारी सभी अच्छे लोगों की है।
क्या 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले आएगा फैसला?
जो करोड़ों लोगों की भावना का विषय है उसका तो जजमेंट त्वरित गति से देनी चाहिए। एस या नो जो भी जजमेंट है, जजमेंट को लटकाना कहीं न कहीं असंतोष, अपराध को बढ़ावा देना होता है।
तो जाहिर है कि बीजेपी वाले कह रहे हैं कि असंतोष का माहौल देश में पैदा हो रहा है। इस तरह के मुद्दों जिस पे जन भावना और लोगों की आस्था जुड़ी हो, उस तरह के मुद्दों को लटकाना नहीं चाहिए। उसमें जल्द से जल्द, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया Vijay Kumar Sinha ने कि यस या नो कहें, लेकिन जल्द से जल्द कहें। इस तरह के मामलों को लटकाना, जजमेंट में देरी करना, ये सही नहीं है। इसके साथ ही साथ न्यायपालिका पर भी सवाल Vijay Kumar Sinha ने उठाए हैं। आपने सुना विजय कुमार का जो बयान है वो काफ़ी धारदार है। इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इंतज़ार है लोगों को कि कब इस तरह का जो इस मामले में जो फैसला है वो आए, लेकिन उस इंतज़ार को और सब्र ना करने दिया जाए और उस पर जल्द से जल्द फैसला सुनाया जाए। बार बार सुनवाई टालना अच्छी बात नहीं है। तो कहीं ना कहीं Vijay Kumar Sinha ने न्यायपालिका पर, Supreme Court पर सवाल उठाए हैं और वो जल्द से जल्द इस मामले में फैसले की बात कर रहे हैं। आप LiveCities के साथ बने रहिए। हमारे संवाददाता सुजीत सागर की रिपोर्ट थी। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी ज़रूर लाइक करें ताकि आपको हर छोटी बड़ी खबर से जुड़ी नोटिफिकेशंस मिलती रहे।